और एक बिल्कुल अंत में बात, जिसे पढ़ना है उसके लिए प्रकृति सहयोगी बनती है। जिसने जहाँ चाह वह राह, बहुत पुरानी बात है, उत्तरकाशी में मैं था और वहाँ एक ज्ञानजा नाम के गांव से ऊपर पहाड़ी चढ़ रहे थे, रास्ता मिल नहीं रहा था, पत्थर हमें बड़े परेशान कर रहे थे, कुछ सूझा नहीं। दो तीन महात्माओं ने देखा उपाय क्या हो सकता है, तो मुझे एक उपाय सूझा था। मुझे लगा कि जो पत्थर परेशान कर रहे हैं उन्हीं की सीढ़ी बनाकर उन्हीं के सर पे चढ़कर आगे उठाएंगे, और ऐसा ही किया, हमें रास्ता मिल गया। जो पत्थर <laughs> परेशान कर रहे थे उनको इकट्ठा करना शुरू किया। वो एक अलग बात है कि हम फिर वो एक दिन में नहीं पहुंच पाए, तीन चार दिन लग गए, लेकिन सचमुच एक मार्ग बन गया ऊबड़ खाबड़। दूसरी बार आए तो ऐसा लगा कि वो पत्थर लोढ़ा गए इधर उधर बन हो गए। तो फिर उस दिन इस नीयत के साथ आए कि आज जाना नहीं ऊपर, आज रास्ता ठीक करना है। तो जिन पत्थरों को हमने यूं ही बेतरतीब ढंग से लगाया था उन्हें तरकीब के साथ लगाया, व्यवस्थित उनको रखा, और दो तीन चार बार ऐसा करके और बिना किसी इंजीनियरिंग के हमने रास्ता बना दिया था। और वहाँ से रास्ता बनाया था जहाँ से हम नहीं निकल पा रहे थे। और वो तो मेरी एक तरह से देखा जाए तो प्रचंड यौवन था। उस समय तो आसमान से तारे रोज़ तोड़ने की तमन्ना होती थी, तो वो सब उस समय <laughs> ऐसा हमने किया। तो जो बहुत कठिन होता है, जो बहुत ज़्यादा कठिन होता है, उसके लिए संकल्पित हैं आप तो आसान हो जाता है, बहुत आसान हो जाता है। एक छोटी सी, एक बहुत छोटी सी कहावत है इस देश की, जो डर गया सो मर गया। तो अगर सब्जेक्ट आपको डरा रहा है, अगर आपको लग रहा है कि मैं ये, ये नहीं कर पाऊंगा, तो ऐसी बहुत सी चीज़ें आपके सामने आकर खड़ी होंगी जिन्हें आप कभी नहीं कर पाएंगे। इसलिए एक अच्छे ढंग से उस बच्चे के लिए मैं कह रहा हूँ जो पढ़ना चाहता है, योजना बनाए। और ये शायद ये बात उस साधक के लिए भी है जो किसी लक्ष्य की पूर्ति और सिद्धि के लिए साधना कर रहा है, तो वैसा ही करें। साधन के प्रति अगर निष्ठा है, साधन के प्रति समर्पित हैं, समय का हम सदुपयोग कर रहे हैं और हमारे उत्साह में शिथिलता नहीं है, हम विषय वस्तु के प्रति गंभीर हैं, हमारी कार्य योजना ठीक बन गई है, लक्ष्य पर ही हमारी दृष्टि है और हम कभी भी निराश नहीं होते हैं और आत्मविश्वास से हम भरे हुए हैं, तो भैया कुछ भी पा सकते हो। इसलिए शिथिल न हो, निराश न हो, उत्साह में शिथिलता ना आए, निराशा छू न जाए।
आत्मविश्वास से भरे रहिए, फिर कुछ भी पा, पालो, फिर कुछ भी। हमने तो देखा है कि देवता आ जाते हैं, उनका सिंहासन हिल जाता है, जो अव्यक्त है व्यक्त हो जाता है, जो निराकार है वो साकार हो जाता है। इसे निर्गुण कहते हैं, वो सगुण होने को तैयार है। जो कहीं दूर बैठा है वो पास आने के लिए तत्पर हो जाता है। बस करना इतना है कि योजना बनानी है ढंग की।